हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Chai aur Code में। और आज का वीडियो है थोड़ा सा स्पेशल क्योंकि आज लेंगे आपका फीडबैक और आप कॉन्स्टेंटली फीडबैक दे पाएंगे कि कौन सा वीडियो बनाइए, क्यों इस वीडियो को बनाइए, और आप अपने पसंदीदा softwares, open source libraries, projects जो भी आप फीचर करवाना चाहें तो हम अब ले रहे हैं आपसे डायरेक्ट फीडबैक। और कैसे लेते हैं फीडबैक और क्या स्टोरी है, क्या आपको सीखने को मिलेगा, सब डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। अगर नए हो चैनल पे तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, पूरा इंडिया यहीं पे आ रहा है आजकल पढ़ने के लिए और एंजॉय करने के लिए। आप भी आ जाइए, फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। अ, वैसे डिस्कॉर्ड पे भी आ जाइएगा, काफ़ी लोग आ चुके हैं। और कमेंट टारगेट, हाँ जी वो ज़रूरी है। अ, 300 कमेंट्स का टारगेट लेते हैं इस वीडियो के लिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको थोड़ा सा सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री से भी इंट्रोड्यूस करवाएंगे, किस तरह के सॉफ्टवेयर्स और टूल्स अक्सर एक प्रोडक्ट को बनाते टाइम, एक, अ, सॉफ्टवेयर को बनाते टाइम यूज़ करते हैं, उसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी आपको देंगे और फिर बताएंगे कैसे आप फीडबैक दे सकते हैं और जो वीडियो आप चाहते हैं कि हाँ ये सबसे ज़रूरी वीडियो है और ये बनना चाहिए पहले, उसी को हम लेंगे। आप सभी लोग उस पर वोटिंग कर पाएंगे और उसी तरह के फीचर्स देख पाएंगे। तो चलिए पहले आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं एक सॉफ्टवेयर से और उसके बाद बताते हैं कि इस तरह के सॉफ्टवेयर काफ़ी मार्केट में अवेलेबल होते हैं। ऐसा नहीं है कि यही एक सॉफ्टवेयर है। तो हमने क्या बनाया है, ये एक, अ, छोटा सा, अ, लिंक है हमारे पास में, Chai code dot feature base dot app. अब ज़रूरी नहीं है कि फीचर बेस अकेला ही एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं। अब होता क्या है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर, जब भी आप एक सॉफ्टवेयर बनाते हैं या किसी ने भी सॉफ्टवेयर बनाया है, उसको पता है कि जब आप क्लाइंट फेसिंग सॉफ्टवेयर डायरेक्टली बनाते हैं, बड़ी कंपनियों की बात नहीं कर रहा, माइक्रोसॉफ्ट वगैरह, वहाँ पे अलग प्रोसेस होता है, लेकिन आपने कोई स्टार्टअप बनाया है या फिर सैस बनाया है, वहाँ पे जब आप क्लाइंट को एक सॉफ्टवेयर देते हैं तो क्लाइंट आपसे, अ, और फीचर की डिमांड करता है कि मुझे ये फीचर भी दीजिए, चाहे पेड दीजिए और फीस ले लीजिए उसके लिए, बट ये फीचर हमें चाहिए। अब जब एज ए सॉफ्टवेयर आपने एज ए सैस बनाया, सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस, तो बहुत सारी डिमांड आती है, लेकिन उनमें से कौन सी डिमांड पहले पिक करनी है ये जान पाना कई बार डिफिकल्ट होता है। तो इसलिए कंपनियां क्या करती है कि इस जैसे लिंक बनाती है, फीचर बेस हमने यूज़ करा है बट ऐसे बहुत सारे मार्केट में है। अगर आप इनकी भी मेन वेबसाइट पे जाएंगे तो ये खुद भी, इनको भी अवेयर है इस बात से कि हाँ जी बहुत सारे हमारे अल्टरनेटिव हैं। तो हमने तो इनका फ्री वर्जन यूज़ करा है और कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है वीडियो। अ, हम इनमें से कई सर्विस यूज़ करते हैं और अगर स्पॉन्सर्ड होता तो मैं बाकी के बारे में क्यों बात कर रहा होता। तो कैनी, नोल्ट, अपवोटी, अपवोटी मैंने काफ़ी यूज़ करा है वैसे। तो ऐसा ही हमने कहा कि ठीक है फीचर बेस्ड ट्राई करते हैं, काफ़ी यूज़फुल लगा, फ्री प्लान था तो हमने यूज़ कर लिया इसी को। अब इसके अंदर होता क्या है, जैसे सॉफ्टवेयर बनाते हैं आप, तब कई लोग जो फीचर रिक्वेस्ट करते हैं तो उस पर वोटिंग भी हो सकती है और आपको पता लगता है एग्जैक्टली क्या लोगों को चाहिए, जो डिमांड वो कर रहे हैं, और उसी के बारे में आप फीचर डिज़ाइन करते हैं। मुझे लगा यही चीज़ अगर यूट्यूब पे भी की जाए तो काफ़ी अच्छा लगेगा। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के जो स्टैंडर्ड्स हैं उसको हम यूट्यूब में भी ले आते हैं और क्यों ना हम लोगों से ही पूछ ले कि उनको क्या चाहिए। लेकिन जैसे सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में भी थोड़ी सी ट्रेनिंग लगती है लोगों से ये पूछने के लिए, और लोगों को ट्रेन करना पड़ता है कि आप किस तरह से हमें फीडबैक दीजिए ताकि हमें प्रिसाइजली पता लगे कि आपको क्या चाहिए।
अगर आप बहुत वेग स्टेटमेंट देंगे या फिर हमारे जो रोड मैप में नहीं है, हमारा सॉफ्टवेयर जो करना ही नहीं चाहता है, वो अगर आप देंगे तो फिर उसका कोई सेंस नहीं बनेगा। तो जिस तरह से क्लाइंट को भी ट्रेनिंग लगती है थोड़ी सी, उसी तरह से आप लोगों के लिए भी थोड़ी सी ट्रेनिंग लगेगी। तो इस वीडियो में आपको छोटी सी एक ट्रेनिंग देंगे कि किस तरह से फीडबैक आप दीजिए ताकि उन वीडियोस को हम बना पाएँ। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मैं सिर्फ फीडबैक वीडियोस के लिए नहीं, शॉर्ट्स, रील्स के लिए भी ले रहा हूँ, ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स या ओपन सोर्स लाइब्रेरीज़ हैं उनके लिए भी ले रहा हूँ। जैसे बहुत सारी ओपन सोर्स लाइब्रेरी है, ऐपराइट एक लाइब्रेरी है, बहुत सारे टूल्स भी है जो ओपन सोर्स टूल्स हैं, उनके बारे में अगर आप चाहते हैं कि मुझे पता है और भी लोगों को पता लगे, या फिर कोई इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया है जिस पे आप चाहते हैं कि मुझे एक रिएक्शन देना चाहिए या फिर मुझे अपने थॉट प्रोसेस के साथ उस आर्टिकल को रीड करना चाहिए, कोई रिसर्च वर्क है नेटफ्लिक्स का, डिस्कॉर्ड का, वो अगर मुझे पढ़ना चाहिए तो आप यहाँ पे उसको रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो एक बार मैं थोड़ा सा इसको रीड डाउन करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। सबसे ज़रूरी बात यह है कि यहाँ पे प्लीज़ सीरीज़ का फीडबैक थोड़ा सा अवॉइड करिएगा, क्योंकि सीरीज़ के फीडबैक अभी मैं नहीं ले रहा हूँ, मुझे पता है एग्जैक्टली कौन सी सीरीज़ नेक्स्ट मुझे पुश करनी है। तो सीरीज़ के रिगार्डिंग अभी हम कम लेंगे, बट फिर भी आप देना चाहें तो दे सकते हैं, वो एक्सेप्टेड है। लेकिन वेग आउटपुट जो है ना वो थोड़े से यूजफुल कम होते हैं। हम थोड़े से आउट यहाँ पे फीडबैक पढ़ते हैं, मैंने ऑलरेडी डिस्कॉर्ड पे शेयर कर दिया था, इसलिए आप यहाँ पे कुछ डेटा देख रहे हैं और इस डेटा के बेसिस पे मैं आपको बता सकता हूँ कि किस तरह के फीडबैक आप दे सकते हैं। सबसे पहली चीज़, अगर आप टाइटल में ही यहाँ पे लिख देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा कि इंग्लिश चैनल के लिए कि hindi चैनल के लिए। खैर आप तो सभी hindi चैनल के लिए ही देंगे, बट ये वीडियो ऑब्वियसली बात है इंग्लिश में भी दोबारा से री रिकॉर्ड होगा। तो हम देखते हैं। अब पहला है please make a video on A W S. ठीक है, अच्छा वीडियो है, यहाँ पे अगर आप इसको देखेंगे तो ठीक है, इन्होंने कहा कि ए डब्ल्यू एस पे, बट अगर इस पर थोड़ा सा और डिटेल भी दे देते हैं तो भी और अच्छा रहता कि ए डब्ल्यू एस बहुत वाइड सेगमेंट है, आपको क्या चाहिए ए डब्ल्यू एस में, क्या चीज़ है जो एग्जैक्टली, क्योंकि अगर ये सीरीज़ है तो मतलब सीरीज़ हो गया ए डब्ल्यू एस, उसका फीडबैक अभी हम ले नहीं रहे। लेकिन ए डब्ल्यू एस में आपको वी पी सी पे चाहिए या फिर आपको सर्वरलेस सेगमेंट चाहिए या फिर आपको और भी कोई स्पेशल टॉपिक चाहिए कि ई सी टू कैसे स्पिन करे बेसिक, तो वो एक अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता था, बट यहाँ पे नहीं। अब इसके साथ देखिए सिमिलर पोस्ट भी मुझे मिल जाते हैं, बट यहाँ पे और डिटेल नहीं है। ठीक है, ओके ओके फीडबैक है, अच्छा नहीं है। यहाँ पे एक है D S A guide and web dev A I. अब यहाँ पे इस टाइटल से तो कुछ खास समझ नहीं आ रहा, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। My suggestion is to add feature where user can input their data and as if someone wants to learn D S A and become an expert in problem solving, then A I can provide question based on their experience. तो ये तो एक पूरा प्रोजेक्ट uh, इन्होंने कहा है कि ऐसा कुछ बना दीजिए हमारे लिए ताकि उसको हम यूज़ कर पाएँ और ये सब। ठीक है, डिसेंट फीडबैक है, लेकिन यूट्यूब रिलेटेड नहीं है, तो आई थिंक uh, कोई सेंस उसका बनता नहीं है ज़्यादा। अब इन्होंने कहा है प्रायोरिटाइज प्रोजेक्ट ओवर प्लेलिस्ट। ठीक है, ये एक फीडबैक है जो आई थिंक डिस्कॉर्ड पे आना चाहिए था, इसका कोई रिलेशन नहीं है कि वीडियो सजेशंस नहीं है, रील सजेशंस नहीं है, शॉर्ट सजेशन नहीं है, तो आई थिंक यहाँ पे जस्टिफाई नहीं होता। बट ये थॉट है जो आप मुझे ट्विटर पे भी दे सकते थे या डिस्कॉर्ड पे भी दे सकते थे कि आप प्रोजेक्ट को ज़्यादा प्रायोरिटाइज करिए, क्योंकि ये आपका, आपकी सोच है, आपको सोचना है ऐसे। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कहते हैं कि नहीं हमें तो प्लेलिस्ट चाहिए, पहले मुझे आता ही नहीं है JavaScript, तो वो ज़्यादा प्रायोरिटाइज करिए, या मुझे सी प्लस प्लस ही नहीं आता है, मुझे उसको सीखना है तो उसको प्रायोरिटाइज करिए।
बट वो प्लेलिस्ट सजेशन हो गया तो उस पर क्लियर प्रिसाइज देखिए क्वेश्चन पूछना गूगल से चाहे चैट जीपीटी से अपने आप में एक स्किल है, बहुत अंडररेटेड स्किल है, लेकिन अच्छे क्वेश्चन पूछ पाना और अच्छे फीडबैक दे पाना बहुत अंडररेटेड स्किल है। इसीलिए मैं थोड़ा सा एक थॉट प्रोसेस यहाँ आपको दे रहा हूँ कि किस तरह से गोल क्या है, और हमेशा जब आप फीडबैक यहाँ पे दे तो गोल ओरिएंटेड सोचें। ये आपको यहाँ पे नहीं, आगे जाके कंपनियों में भी आपको बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि वहाँ पे भी इस तरह के फीडबैक्स देने होते हैं। अगर आप वेगली कुछ भी बोलेंगे तो कंपनी में आपके भी प्रमोशन में प्रॉब्लम आती है, आपका भी जो इम्पैक्ट फैक्टर है वो डाउन जाता है। तो यहाँ पे सीखिए, तो हमेशा ध्यान रखिए गोल क्या है। हितेश को बनानी है रील्स और शॉर्ट्स, हितेश को बनाने, हितेश को फीचर करने हैं ओपन सोर्स प्रोजेक्ट, उसको बनाने हैं यूट्यूब वीडियोस। तो इसके प्रिसाइजली रिगार्डिंग मैं क्या हितेश को सजेशन दे सकता हूं जिससे उस फीचर पे, उस सजेशन पे काफ़ी अपवोट्स आएँ और उसको हितेश टॉप में पिक करें। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखेंगे तो आप अच्छे इनपुट्स दे पाएंगे। और सिर्फ ये यहाँ के नहीं, यहाँ पे तो एक अच्छी एक्सरसाइज हो जाएगी आपके लिए, बट ये आगे जाके जब आप जॉब करेंगे वहाँ पे भी इस तरह के मीटिंग्स होती है, वहाँ पे आपका इम्पैक्ट फैक्टर दिखाया जाता है कि किस तरह से आप लीडरशिप स्किल्स ले रहे हैं और इसी के बेसिस पे प्रमोशंस होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। Road map guidance for cyber security as a career, ये देखिए एक अच्छा है। uh, अब मेरा वो एक्सपर्टीज है नहीं है, that's a different case, but ये सजेशन अच्छा है कि इन्होंने कहा कि मुझे एक प्रिसाइजली रोड मैप क्या आप दे सकते हो, करियर बनाना है मुझे साइबर सिक्योरिटी, तो अच्छा अच्छा वीडियो है, तो इसके लिए तो मैं थैंक्स कहूँगा कि हाँ ठीक है। अब नेक्स्ट है चाय और डीएसए इन hindi. वैसे आपको बता दूं कल शायद होपफुली वीडियो आ जाएगा कि हमारा वापस से एक बैच टू आने वाला है डीएसए के लिए, तो ये हमारा ऑलरेडी पेड कोर्स है, बट ठीक है, नाइस सजेशन कि आपने एक प्लेलिस्ट का सजेशन दिया है, बट यहाँ पे आप प्लेलिस्ट सजेशन लिख देते और तो बड़ा प्रिसाइज और क्लियर हो जाता। मैं उस पर फर्दर कमेंट भी कर पाता कि नहीं अभी नहीं दे पाएंगे क्योंकि हमारा पेड कोर्स है उस पर, ठीक है। अब देखिए ये बहुत अच्छा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक उन्होंने दिया है जिसके ऊपर मैं पक्का वीडियो बनाऊंगा। How to take care of health as we sit so much in front of screen, really nice topic. इसके साथ इनका जो फीडबैक है वो भी बहुत अच्छा है। I have been sitting in front of my screen from past three years due to work from home. ठीक है, वर्क फ्रॉम होम काफ़ी इन्होंने फीडबैक भी दिया है और एक कॉन्टेक्स्ट भी दिया है। And then learning, there is no activity, I don't use exercise and that deprecated my health really bad, my back is really bad now. तो ये बहुत ही अच्छा एक वीडियो सजेशन है जहाँ पे पूरी कम्युनिटी को ना एक कुछ सीखने को मिलेगा, अच्छी एडवाइस मिलेगी, रियली रियली नाइस। तो ये इस तरह के टॉपिक्स uh, अच्छे हैं यहाँ पे। Project and D S A again vague है। uh, <laughs> यहाँ पे तो देखिए React Native tutorial using Expo, but क्या ट्यूटोरियल, क्या एग्जैक्टली आप सीखना चाहते हैं, वापस से वेग कॉन्टेक्स्ट है यहाँ पे। इसलिए कहता हूँ ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है। ऐसे क्लाइंट भी आपको फीडबैक देते हैं जब आप कोई सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस बना रहे हैं, तो क्लाइंट को हमें भी कई बार सिखाना पड़ता है या कुछ इस तरह के वीडियोस बनाने पड़ते हैं कि आप किस तरह से फीडबैक हम चाह रहे हैं ताकि हम फीडबैक पे कुछ एक्शन ले पाएँ। मैंने जैसे कहा एक्शनेबल फीडबैक हमेशा अच्छे होते हैं। जैसे आपको लास्ट वीडियो पसंद आया कि एक्शनेबल रोड मैप है, बाय द वे अगर नहीं पार्टिसिपेट किया अभी तक तो थर्टी डेज चैलेंज में कर लीजिएगा, तो एक्शनेबल फीडबैक चाहिए।
ओके, अब यहाँ पे देखिए ये as no experience in JS do you recommend to, ये कोई F A Q feedback forum थोड़ी ना है, इनको तो हमें रिजेक्ट करना ही पड़ेगा कि uh, ये कोई फीडबैक नहीं है, ये कोई सजेशन नहीं है वीडियो के लिए, आप कुछ भी लिख रहे हैं। इससे देखिए अब यहाँ पे पता लगता है कि आप कॉन्टेक्स्ट समझ पाए या नहीं समझ पाए, या फिर मैं समझा पाया या नहीं समझ पाया। यहाँ पे गलती पॉइंट करने की ज़रूरत नहीं है कि मेरी है कि आपकी है। पॉइंट ये है कि हम इससे सीखें और आगे फॉरवर्ड मूव करें। अब देखिए यहाँ पे आ, अच्छा सजेशन देखिए, debugging steps and tips in V S Code, बड़ा अच्छा सजेशन है कि वी एस कोड के बारे में बताइए, डिबगिंग के कुछ आप टॉपिक्स बता सकें। आई थिंक अच्छा एक शॉर्ट का या रील का टॉपिक हो सकता है ये, बिल्कुल इस पर बात करेंगे। और इसके बाद और भी है, थैंक्स फॉर हेल्पिंग अस, ठीक है, nice Mandeep, thank you so much. But और यहाँ पे मैं जो फीडबैक मैं जो चाह रहा था आई थिंक मैं कन्वे नहीं कर पाया, uh, या फिर हम दोनों ही नहीं समझ पाए, बट आगे जाके इस वीडियो की हेल्प से हम समझ पाएंगे। अब देखिए advance full stack web development, अच्छा ये भी हमारे पास एक अच्छा टॉपिक हो सकता है कि यह सब चीज़ के पीछे हम एडवांस क्यों लगा देते हैं। End of the day advance कुछ है तो है नहीं। आप जावा बेसिक जावा एडवांस कुछ होता ही नहीं है, JavaScript बेसिक जावा एडवांस कुछ होता ही नहीं है। एक लैंग्वेज है वो तो कंप्लीट ही सीखनी होती है, उस लैंग्वेज के यूज़ केस हो सकता है बेसिक हो, हो सकता है उस यूज़ के यूज़ केस और फीचर कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं, लेकिन एडवांस और बेसिक क्या होता है? अगर आप सोचते हैं कि स्प्रिंग बूट एडवांस है और बेसिक जावा बेसिक, ऐसा थोड़ी होता है, वो तो एक फ्रेमवर्क है, आपने एक फ्रेमवर्क सीखने गए, तो ये एक अच्छा टॉपिक हो सकता है, बट आपका वो इंटेंशन नहीं था इसके पीछे। Okay, best practice of X, nice, best practice of X, तो ऑथेंटिकेशन के बेस्ट प्रैक्टिस फोल्डर के अच्छा टॉपिक है और अच्छे से दिया है नो। साथ में अगर लिख देते कि ये रील के लिए सजेशन है, वीडियो के लिए सजेशन है, तो बहुत अच्छा होता। uh, देखिए ये बड़ा अच्छा सजेशन है, Prisma and PostgreSQL Hindi series. Although series का सजेशन है जो मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, बट अच्छा सजेशन है कि एटलीस्ट एक क्रैश कोर्स तो बनाया जा सकता है प्रिज्मा यूजिंग एसक्यूएल। तो बड़ा ही अच्छा टॉपिक है, इसके बेसिस में मैं फर्दर रिसर्च डाउन करके इसको और रिफाइन करके और वीडियो बना सकता हूँ। Golang series in Hindi, django, TypeScript and Docker series, तो सीरीज़ के सजेशन काफ़ी हैं जो कि मैं अभी कम ले रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी सीरीज़ के सजेशन ऐसे नहीं लिए जा सकते हैं। एक सीरीज़ को बनाने में ऑलमोस्ट दो से तीन महीना जाता है, काफ़ी एफर्ट, काफ़ी टीम लगती है और उसके बाद एडिटिंग वगैरह प्रोसेस है, तो ऐसे सारे सजेशन नहीं लिए जा सकते हैं। बट हाँ, प्रिसाइजली वन वीडियो सजेशंस ये सब लिए जा सकते हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी है हमारे पास में। आई थिंक अब आपको समझ में आ गया है। और आपको दिखाएं बैकएंड पे कुछ आप भी अकाउंट बना ही सकते हैं। बैकएंड पे कुछ मुझे इस तरह से दिखाई देता है कि please make a video on A W S, तो मैं यहाँ पे उसको बोल सकता हूँ कि ये इन रिव्यू है, प्लान्ड है, रिजेक्टेड है, D S A guide, prioritise playlist, chai और डी एस ए, तो इसको मैं यहाँ से रिजेक्ट में, रिजेक्शन में डाल सकता हूँ कि ये वाला फीचर अभी हम नहीं ले रहे रिजेक्शन पे। फर्दर मुझे और कमेंट्स चाहिए तो मैं उस पर जाके और कमेंट्स और डिस्कस कर सकता हूँ कि सी, अब जैसे ये दिया है C S S and C S without maths, अब सी एस एस का क्या रोल है, uh, क्या आप चाहना चाह रहे हैं, सी एस इन ट्वेल्व, तो मैं यहाँ पे कमेंट करके आपसे और क्वेश्चन पूछ सकता हूँ, आप फीडबैक रिप्लाई कर सकते हैं। तो आई थिंक बड़ा अच्छा एक कम्युनिटी हम यहाँ पे कर सकते हैं, uh, जिसमें मैंने <laughs> सॉफ्टवेयर्स की जो टूल्स हैं उनको मैं यहाँ पे ले आया और आपके साथ में शेयर किया।
तो Chai code dot feature base dot app link मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा और होपफुली जल्दी चाय Code डॉट कॉम पे इसको भी अपडेट कर दूंगा एज ए लिंक। तो आप वहाँ से फीडबैक और अपने सजेशन दे सकते हैं। अब जैसे सपोज करिए कि आप चाहते हैं कि नेक्स्ट टाइप स्क्रिप्ट की सीरीज़ होनी चाहिए, तो कोई वहाँ पे टाइप स्क्रिप्ट का सजेशन दे सकता है। अब आप भी वहाँ पे वो सजेशन दे रहे हैं तो उसका कोई सेंस नहीं है। बजाय उस सजेशन देने के आप वहाँ पे अपवोट करिए ताकि उस सजेशन को, उस टॉपिक को और प्रायोरिटी मिले और अपने आप मेरे पास वो टॉपिक आए और मैं उसके बारे में वीडियो बना पाऊँ। सबसे बेस्ट तो यही है कि आप जो चाहते हैं वही यहाँ पे डिलीवर हो, तो उससे बेस्ट तो कुछ हो ही नहीं सकता है। तो इसलिए मैंने सोचा एक अटेम्प्ट करते हैं और आपको नए टूल्स और फैमिलियर इन चीज़ों से भी फैमिलियर कराते हैं कि जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे तो इस तरह से भी आप काम करेंगे। अब हर कोई माइक्रोसॉफ्ट और अमेजॉन में तो जाएगा नहीं, बहुत से आप लोग जाओगे, लेकिन कुछ लोग अपना सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस बनाएंगे या कुछ लोग इंडिया की प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में भी जाएंगे जहाँ पे इस तरह के टूल्स और सॉफ्टवेयर्स बनाते हैं और इस तरह की चीज़ें वहाँ पे यूज़ होती है। बस यही था इस वीडियो के पीछे एक गोल कि आपको एक फीडबैक, एक फोरम दिया जाए जहाँ से आप डायरेक्टली रीच आउट कर पाएँ कि इस पे रील्स बनाइए, इस पे शॉर्ट बनाइए, इस ओपन सोर्स प्रोजेक्ट को डिस्कस करिए और इस आर्टिकल को रीड करिए। तो आई थिंक इससे बेस्ट और कुछ हो नहीं सकता, एटलीस्ट अभी के लिए। आगे देखेंगे और कैसे होता है। चलिए कमेंट टारगेट पूरा कर दीजिएगा, अभी तक नहीं करा है, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।